हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ज़रूर याद दिलाना चाहूँगा, कल के दिन भी आखिरी के इसमें तीन important videos back to back यहाँ पे आ चुके थे, तो ज़रूर इन सारे वीडियोस को देख लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को दे दिए हैं। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना and free stock market classes इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स में हमेशा आप लोगों को यहाँ पे देता रहता हूँ, क्योंकि कोई ना कोई बड़ा इवेंट हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। अभी हाल ही में रिसेंटली मैंने आप लोगों को ट्वेंटी थर्ड सितंबर ये डेट बताई थी, एसेंशियल्स के नंबर थे एंड उसके बाद आप लोगों ने देख लिया बाजार में किस तरीके से तेज़ी हम लोग को देखने को मिल चुकी है। सो दोस्तों चलिए 23 सितंबर तो हिस्ट्री बन गई। अभी दोस्तों अभी आप लोगों ने फोकस रखना है नेक्स्ट कौन से तारीख के ऊपर, तो दोस्तों फोकस रखना है 29 सितंबर। यस, 29 सितंबर की अगर मैं बात करूं, दो इंपॉर्टेंट बड़े इवेंट बाजार में यहाँ पे होने वाले हैं। एक इवेंट ऐसा रहने वाला है इसमें से जो कि पूरे बाजार को प्रभावित कर सकता है एंड दूसरा जो इवेंट है वो कोई बाजार को प्रभावित नहीं करेगा, सिर्फ इंडिविजुअल ही उस पर्टिकुलर स्टॉक में हम लोग को हलचलें देखने को यहाँ पे मिल सकती है। सो, कौन से इवेंट है तो उन्हीं के ऊपर अभी हम लोग को बहुत ही डिटेल में यहाँ पे स्टडी करनी है। पहले जाते हैं सेकंड वाला इवेंट, जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ उस पर्टिकुलर स्टॉक के ऊपर इंपैक्ट होगा। उस मतलब स्टॉक में अगर कोई भी इवेंट होता है नहीं होता है उससे बाजार को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सो, यहाँ पे कौन सा वो इवेंट है दोस्तों एंड कौन से स्टॉक से रिलेटेड है, तो दोस्तों वो स्टॉक है I R C T C. Yes, I R C T C आप सभी लोगों को पता है डेफरी कंपनी है, मोनोपोली कंपनी है। 3700 पे फिलहाल ये स्टॉक यहाँ पे चल रहा है। एंड आप सभी लोगों को पता है IRCTC में एक बहुत बड़ा इवेंट अभी भी क्या है, पेंडिंग है। क्योंकि पेंडिंग है मतलब कोई डिले नहीं किया है उन लोगों ने, क्योंकि वो प्रक्रिया के लिए हमेशा टाइम लगता है। एंड वो कौन सा प्रक्रिया है तो आप सभी लोगों को पता है stock split. Yes, stock split से रिलेटेड खबर तो आप लोगों ने सुनी होगी। जो लोग बिल्कुल नए हैं बाजार में, मैं उनको बताना चाहूँगा दोस्तों, जब भी स्टॉक स्प्लिट बोनस की खबरें आती है तो इमीडिएटली एक दो दिन में स्प्लिट मिल नहीं जाता है, उसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, एक बहुत बड़ी प्रक्रिया रहती है एंड कुछ फॉर्मेलिटीज़ भी रहती है, अप्रूवल भी लगते हैं। ऐसा नहीं कि खुद से ही कोई भी चीज़ों को अप्रूवल कर दिया। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ कि दो बॉक्सेस रहते हैं, अगर कोई भी मतलब स्टॉक स्प्लिट हो, बोनस हो या फिर फाइनल डिविडेंड हो, ऐसी जब चीज़ें रहती है तो पहला अप्रूवल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की ओर से आना चाहिए एंड उसके बाद ये वो आगे चीज़ें जाती है जनरल मीटिंग में, जहाँ पे शेयर होल्डर्स भी अप्रूवल देते हैं। सो आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे फर्स्ट स्टेज का अप्रूवल ऑलरेडी हो चुका है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की ओर से, मतलब 99.999% बैटल यहाँ पे खत्म हो चुकी है। बट स्टिल अभी भी हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं जो शेयर होल्डर का अप्रूवल है वो पेंडिंग है एंड उसके लिए जनरल मीटिंग का हम लोग इंतजार करते हैं। सो आप सभी लोगों को पता है एनुअल जनरल मीटिंग IRCTC की इसी हफ्ते यहाँ पे होने वाली है। मतलब आप लोग कह सकते हो कि स्प्लिट से रिलेटेड जो फाइनल सारी चीज़ें हैं, जो हम लोग पूछ रहे थे कि स्प्लिट कब आएगा, उससे रिलेटेड रिकॉर्ड डेट क्या है, एक्स डेट क्या है, सारा जो डाउट्स है, अनसर्टेनिटी है, वो सारी की सारी यहाँ पे वाइप आउट हो जाएगी, सारा डेट्स हम लोगों के सामने आ जाएगा। सो आप लोग देख सकते हैं कंपनी इन्फॉर्मेशन में अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ तो सिक्स सितंबर को ही यहाँ पे शेयर होल्डिंग के मीटिंग का इंटीमेशन यहाँ पे दिया जा चुका था, जहाँ पे आप देख सकते हो क्या लिखा हुआ है, IRCTC has inform the exchange regarding the notice of AGM annual general meeting. कब हेल्ड होने वाली है? 29 सितंबर 2021 बुधवार के दिन, वेनसडे के दिन ये मीटिंग शेड्यूल्ड है। मतलब हम कह सकते हैं जो पहला वाला बॉक्स था बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने अप्रूवल दे दिया, वो तो हो चुका है। सेकंड चीज़ का अप्रूवल का इंतजार हम लोग यहाँ पे कर रहे थे, 29 सितंबर को यहाँ पे शायद से यहाँ पे वो मिल जाएगा। जैसे वो मिल जाएगा सारा डेट यहाँ पे सामने आ जाएगा, वरना आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखिए क्या लिखा है, कॉर्पोरेट एक्शन, कोई भी अभी भी यहाँ पे स्प्लिट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन सामने नहीं है। 29 तारीख के बाद ये सारा डेटा आप लोगों को यहाँ पे रिफ्रेश होते हुए देखने को मिलेगा, फिल होते हुए देखने को मिलेगा। मतलब 29 तारीख IRCTC एंड उनके शेयर होल्डर के लिए बहुत ही कीमती तारीख है। बहुत सारे लोगों के ये भी सवाल आते हैं, सर अगर शेयर होल्डर ने अप्रूवल नहीं दिया तो? देखिए वो तो वोटिंग होती है, बट जैसे मैंने इससे पहले भी कहा है, कोई भी शेयर होल्डर अपने ही पैर के ऊपर कुल्हाड़ी क्यों मारेगा? अगर नहीं होता है, आपने जैसे बोला ऑब्वियसली ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है, वोट्स डालने पड़ते हैं, राइट? नहीं होता है तो क्या हो जाएगा, ऑब्वियसली स्प्लिट कैंसिल हो जाएगा एंड स्टॉक जोरदार गिर भी जाएगा। पर ऐसा होता है क्या? यूजुअली नहीं होता है। जैसे मैंने कहा ना कि दो बॉक्सेस रहते हैं, बार बार रिपीट कर रहा हूँ दोस्तों, दो बॉक्सेस दो स्टेज आप बोल सकते हैं। फर्स्ट स्टेज में ही अगर चीज़ कैंसिल हो गई तो हम लोग बोल सकते हैं सेकेंड, अगर फर्स्ट इसमें अप्रूवल मिल गया बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से तो सेकंड इसमें तो मिल ही जाता है, क्योंकि उसमें सबसे ज़्यादा फायदा शेयर होल्डर्स का ही होता है। इन्वेस्टमेंट तो सेम रहता है बट वही स्टॉक सस्ते दाम के ऊपर आ जाएगा। आप लोग चाहे तो लोअर लेवल पे ज़्यादा क्वांटिटीज़ खरीद सकते हो, ज़्यादा वॉल्यूम्स बढ़ जाते हैं। सो जो भी कैंसलेशन की जो, जो भी टेंशन रहती है वो फर्स्ट स्टेज में ही रहती है, वहाँ पे अनसर्टेनिटी रहती है। जैसे कि हम लोगों ने देख लिया Hindustan aeronautics limited, Muthoot finance, वहाँ पे स्प्लिट की खबरें आई थी बट बाद में कैंसिल हो गई थी। सो 29 सितंबर की बात करें तो पहला स्टॉक तो रहने वाला है IRCTC, जो कि यहाँ पे जैसे मैंने कहा कोई पॉजिटिव खबर है या फिर नेगेटिव खबर है, बाजार को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ IRCTC के शेयर्स को हम लोग कह सकते हैं एंड उनके शेयर होल्डर्स को यहाँ पे फर्क पड़ने वाला है। तो ये थी पहली खबर जिसको आप लोगों ने नोट करके चलना है। आ जाते सेकंड इंपॉर्टेंट खबर के, और जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि सेकंड खबर ऐसी है जो कि पूरे बाजार को प्रभावित कर सकती है एंड सिर्फ इंडियन स्टॉक मार्केट को नहीं दोस्तों, बल्कि पूरे दुनिया भर के जितने भी मार्केट है इस न्यूज़ के चलते प्रभावित हो सकते हैं। क्योंकि इसके पहले भी जब ये खबर आई थी, ऑब्वियसली नेगेटिव खबर है यहाँ पे, तो थोड़ा सा झलक देखने को मिला था कि मार्केट्स में क्या आए थे, करेक्शन आए थे। देखिए जब भी बाजार इतने टॉप लेवल पे नेगेटिव न्यूज़ अगर आ जाती है तो ऑब्वियसली बाजार उस चीज़ को ज़रूर पकड़ेगा। सो यहाँ पे कौन सी खबर है तो आप सभी लोगों को पता है, चाइना एवरग्रैंडे। यस, आप लोगों ने एवरग्रैंडे ग्रुप के बारे में तो अभी सुना ही होगा अगर आप बाजार में हो। चाइना की सबसे बड़ी रियल एस्टेट कंपनी आप बोल सकते हो, रियल एस्टेट ग्रुप बोल सकते हो, प्रॉपर्टीज़ बनाने वाली कंपनी। एंड ये लगातार हमें नीचे जाते हुए देखने को मिल रहे हैं क्योंकि कंपनी, ये ग्रुप बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल में, इतना ज़्यादा स्ट्रगल में कि शायद से ये बंद भी हो सकता है, इसके ऊपर ताला लग सकता है। एंड मैंने इससे पहले भी कहा था कि कोई भी कंपनी ग्रुप बंद हो जाए क्या फ़र्क पड़ता है? तो दोस्तों फ़र्क इसीलिए पड़ता है क्योंकि ये चाइना के जीडीपी में लगभग दो परसेंट तक का कंट्रीब्यूशन देती है कंपनी। तो इतना बड़ा डाउनफॉल अगर होगा और इतनी बड़ी कंपनी अगर डिस्ट्रॉय हो जाती है, डिस्ट्रक्ट हो जाती है, सो ऑब्वियसली चाइना की इकोनॉमी की ओर फ़र्क पड़ेगा। और दोस्तों हम कितना भी बोले चाइना की इकोनॉमी बहुत स्ट्रांग है, हमें भी पता है यहाँ पे, तो डेफिनेटली उसका इम्पैक्ट ग्लोबली भी हम लोग को थोड़ा बहुत देखने को मिल सकता है। हालांकि मैं ऑलरेडी स्पष्ट कर चुका हूँ कि लेमन ब्रदर्स के साथ इसको कंपेयर करना थोड़ा सा मुझे अनफेयर लगता है, क्योंकि वो फाइनेंस कंपनी थी। फाइनेंस कंपनी जब भी डूबती है तो बहुत सारे इश्यूज हो सकते हैं। ये कंपनी अगर डूब जाती है, फॉर एग्जाम्पल ये ग्रुप अगर सिंक हो जाता है, ज़रूर फ़र्क पड़ेगा। ऐसा नहीं कि सब कुछ नॉर्मल रहेगा, क्योंकि इंटरलिंक रहते हैं, बहुत सारी चीज़ें रहती है, बहुत सारे बैंक्स के साथ इन्होंने लोन रहे होंगे, बहुत सारे कर्जे उठाए होंगे, ज़रूर हो सकता है। एंड वो अगर डिफ़ॉल्ट हो जाते हैं तो उनके ऊपर भी फ़र्क ज़रूर पड़ेगा। आप लोगों ने देखा होगा पीपल बैंक्स ऑफ चाइना में भी क्या कर लिया है, यहाँ पे बहुत सारे बैंक्स में पैसा डालना शुरू वहाँ पे कर दिया, मतलब वो प्रिपेयर कर रहे हैं। सो, अगर हम लोग बात करें चाइना का एवरग्रैंडे का जो इवेंट है दोस्तों, ये भी 29 सितंबर को ही यहाँ पे होने वाला है। कौन सा इवेंट? नेक्स्ट पेमेंट का टाइम यहाँ पे आ चुका है। यस, एंड अगर यहाँ पे वो डिफ़ॉल्ट हो जाते हैं तो हम लोग कह सकते हैं शायद से इश्यूज यहाँ पे बढ़ सकते हैं। सो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं चाइना का जो प्रॉपर्टी डेवलपर है, इसी वीक कमिंग वीक की अगर हम लोग बात करें इंटरेस्ट पेमेंट, यहाँ पे देखो क्या लिखा है, अनदर इंटरेस्ट पेमेंट। ऑलरेडी जो इस वक्त का हो गया वो तो चलो ठीक है, अब ये और एक इंटरेस्ट पेमेंट यहाँ पे आ रहा है ऑन अ बॉन्ड जो कि ड्यू हो रहा है वेनसडे को। सो ये चीज़ आप लोगों ने याद रखनी है। देखिए यहाँ पे लिखा भी है ड्यू ऑन ट्वेंटी नाइन सितंबर, कितना है forty six million US dollar. And इतना ही नहीं है, ये चीज़ भी खत्म हो गई तो आगे भी बहुत सारी चीज़ें जैसे कि 721 मिलियन डॉलर तक के और भी बहुत सारे ड्यूज़ है दोस्तों, जो कि हम लोग को अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक यहाँ पे पेंडिंग होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो डेफिनेटली यहाँ पे एक बार पेमेंट कर लिया, समहाउ पैसा मैनेज कर लिया, सो ये कोई सॉल्यूशन होने वाला नहीं है एवरग्रैंडे के साथ। हम कह सकते हैं बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल के साथ ये अभी कंपनी यहाँ पे जाने वाली है आगे। एंड इसके ऊपर हम ज़रूर कह सकते हैं, जो बोलते हैं ना हम लोग, लटकती हुई तलवार है यहाँ पे, और ये अगर तलवार गिर गई तो एवरग्रैंडे तो यहाँ पे डूब जाएगा फॉर एग्जाम्पल के लिए, बट वो बाकी मार्केट को भी ज़रूर यहाँ पे निगेटिवली इंपैक्ट कर सकता है। सर अभी हम लोगों को डर लगने लगा है, हम तो इन्वेस्टर है, हमारा बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट है, मार्केट अगर फॉर एग्जांपल इस न्यूज़ के चलते गिर गया तो दोस्तों आपको एक परसेंट भी डरने की ज़रूरत नहीं है। मैंने इससे पहले भी आपको सिखाया है, जब भी मार्केट ओवरऑल नीचे आ जाता है तो आपको कभी भी डरना नहीं होता है। इनफैक्ट उससे बढ़िया कभी भी सुंदर मौका इन्वेस्टमेंट के लिए आप लोगों को मिलेगा ही नहीं। यस, जब पूरा मार्केट, ये एक्सटर्नल न्यूज़ है, जब पूरा मार्केट कोलैप्स होता है, 2020 कोविड के वक्त भी मैंने आप लोगों को यही बताया था कि पूरा मार्केट कोलैप्स हो रहा है। हाँ डेफिनेटली बहुत एक्सट्रीमली भी हो गया था वो, पर जब कमबैक करेगा तो वो एक साथ ही कमबैक करेगा। हमें डरना कब चाहिए कि पूरा मार्केट अच्छा कर रहा है एंड हमारा कोई इंडिविजुअल स्टॉक गिर रहा है एंड हमारे कॉम्पिटिटर अच्छा कर रहे हैं, तब जाके हमें डर लगना चाहिए कि अब कुछ तो गड़बड़ हो रही है। जब पूरा मार्केट नीचे आ रहा है तो क्या फ़र्क पड़ता है, पूरा मार्केट नीचे आएगा तो पूरा मार्केट वापस भागेगा भी। हिस्ट्री में भी ऐसी कितनी बार चीज़ें हुई है। सो ये जो डर है आप लोगों का एवरग्रैंडे के ओर से कि मार्केट कोलैप्स होगा, गिरेगा, क्रैश होगा, क्रैश होना है तो होने दो, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि पूरा क्रैश होगा तो वो वापस कमबैक होता है। मार्केट कभी जीरो नहीं हो जाता है। अगर आपको ये लग रहा है कि आपका इन्वेस्टमेंट जीरो हो जाएगा, बिल्कुल भी नहीं।
मार्केट एक लिमिट के आने के बाद इतना सस्ता लगता है कि बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस उसमें पैसा लगाना शुरू कर देते हैं एंड उसके बाद बाजार कितने टॉप लेवल पे आता है वो तो ऑलरेडी आप लोगों ने देख लिया है। सो ये जो एवरग्रैंडे का जो इशू है इसको एंजॉय कीजिए, जो भी न्यूज़ आती है उसको पढ़ लीजिए, पर इसमें जो मार्केट अगर गिरेगा नहीं गिरेगा उस चिंता को छोड़ दीजिए, राइट। तो बस इतना ही कहना चाहूँगा, ये जो दो इवेंट्स है दोस्तों उसके ऊपर आपका फोकस रहना चाहिए। 29 सितंबर बहुत ही कीमती तारीख यहाँ पे रहने वाली है एंड अगर आप एक ट्रू इन्वेस्टर हो आप ज़रूर चाहोगे कि बाजार एक मतलब बोलते हैं ना एक्सटर्नली न्यूज़ के कारण यहाँ पे नीचे आ जाए, तब जाके आपको अच्छे अच्छे स्टॉक सस्ते सस्ते दाम के ऊपर उठाने का मौका वहाँ पे मिल जाता है। सो आशा करता हूँ दोस्तों ये दो खबर के और आप लोगों का फोकस रहेगा 29 सितंबर के और एक है individually IRCTC and second one है Evergrande overall. So I hope आशा करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला होगा, तो ज़रूर आप चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड कल के दिन के जो आखिरी के तीन वीडियो थे जो कि नोटिफिकेशन के इशू के कारण आप तक नहीं पहुंचे तो उनको भी कवर कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।